इस मंदिर के तैखाने में रखा है हजारों टन सोना एक मंतर से खुलेगा दर्वाजा पर कोई नहीं जाता मंदिर के दर्वाजे के पीछे आखिर क्या है रहस्य? भारत में आज भी कई रहस्य विज्ञान के सोच से पड़े हैं केल के पदवनाब मंदिर के बारे में तो आपने सुना ही होगा मान जाता है कि यह भारत का सबसे अमीर मंदिर है केल के पदवनाब स्वामी मंदिर में 6 तैखानों में से 5 तैखाने खुलने पर दुनिया के होश उर गए इन पांच तैखानों से कीमती पत्थर, सोने और चान्दी का भंडार निकल चुका है लाग करोर से अधिक का खजाना वहां मिला था छठे दर्वाजे में इतना खजाना है जिसकी कोई कलतना भी नहीं कर सकता लेकिन इस तैखाने के दर्वाजे को खोलने की कोई भी हिम्मत नहीं कर पाता जान ये आखिर क्या है इस छठे दर्वाजे का राज सदियों से बंद केरल के श्री पदमनाब स्वामी मंदिर के नीचे बने पांच तैखानों को जब खोला गया तो वहां बहुमूल ले हिरे जवारातों के अलावा सोने के अकूत भंडार और प्राचीन मूर्तियां भी निकाली गई लेकिन छठे तैखाने के दर्वाजे के आसपास भी जाने से लोग डरते हैं जबकि इस बात का सभी को अंदाजा है कि इस छठे दर्वाजे में दुनिया का सबसे ज़्यादा खजाना इसी दर्वाजे के पीछे चुपा हुआ है लेकिन जैसे ही इस मंदिर के छटे दर्वाजे को खोलने की बात होती है तो अन्होनी की कहानियों का जिक्षिर जाता है इस तैखाने में तीन दर्वाजे हैं पहला दर्वाजा लोहे की छरों से बना हुआ है दूसरा लक्री से बना हुआ है और भारी है और फिर आखरी दर्वाजा लोहे से बना एक बड़ा ही मजबूत दर्वाजा है जो बंध है और उसे खोला नहीं जा सकता दरसल छटे दर्वाजे में ना कोई बोल्ट है ना ही कुंडी गेट पर दो सापों के प्रतिविम लगे हुए हैं जो इस द्वार की रक्षा करते हैं कहा जाता है कि इस गेट को कोई तपस्वी गरूर मंत्र बोल कर ही खोल सकता है अगर उचारन सही से नहीं किया गया तो उसकी मृत्यू हो जाएगी पहले भी कई लोग इस दर्वाजे को खोलने की कोहिश कर चुके हैं लेकिन सभी को मृत्यू के दर्वाजे का मुह देखना पड़ा 1930 में एक अखबार में छपा एक लेख बहट राबना था लेखक एमिली गिलक्रिष्ट हैच के अनुसार 1908 में जब कुछ लोगों ने पदमनाब सौमी मंदिर के छठे तैखाने के दर्वाजे को खोला तो उन्हें अपनी जान बचा कर भागना पड़ा क्योंकि तैखाने में कई सिरों वाला किंग कोबड़ा बैठा था और उसके चारों तरफ नागों का जुंड था सारे लोग दर्वाजा बंद करके जान बचा कर भाग खड़े हुए इस तैखाने के पीशे भी एक कहानी है कहते हैं कि करिब 136 साल पहले तिरुवरंत पूरम में अकाल के हालात पैदा हो गए थे तब मंदिर के करमचारियों ने इस चटे तैखाने को खोलने की कोशिश की थी और उन्हें इसकी कीमच चुकानी पड़ी थी अचानक उन्हें मंदिर में तेज रफ्तार और शोर के साथ पानी भढ़ने की आवाजे आने लगी इसके बाद उन्होंने तुरंट दर्वाजे को बंद कर दिया था यहां के लोगों का मानना है कि मंदिर का ये चटा तैखाना सीधे अरब सागर्ष जुरा हुआ है अगर कोई खजाने को हासिल करने के लिए चटा दर्वाजा तोड़ता है तो अंदर मौजूद समंदर का पानी खजाने को बहा ले जाएगा धन्यवाद